Find a quadratic polynomial each with the given numbers as the sum and product of its zeros respectively. तो sum of sum of zeros and product of zeros दिया हुआ है। तो सम ऑफ जीरो, अगर जीरोज मानते हैं अल्फा और बीटा, तो सम ऑफ जीरोज क्या दिया, alpha plus beta one by product of zeros दिया हुआ है alpha into beta minus one. तो निकालना है Quadratic Polynomial. तो अगर सम ऑफ जीरोज और Product of Zeroes दिया हुआ है तो Quadratic Polynomial कैसे होता है, x square minus sum of zeros into x plus product of zeros और इसका पूरा का इंटू कांस्टेंट के। इस फॉर्म में आपका जैसे कि Quadratic Polynomial बनेगा। तो इसको इस फॉर्म में लिखते हैं तो क्या हो जाएगा, के जैसे कि क्या हो जाएगा, एक कांस्टेंट होता है तो क्या होगा, x square minus sum of root sum of zeros क्या होगा, one by four into x plus ये क्या हो गया माइनस वन बराबर क्या हो गया x square minus x by four और ये क्या हो गया प्लस माइनस माइनस वन। अब इसको एल सी एम ले लिए फोर, तो क्या हो गया four x square minus x minus four. ठीक है, अब जैसे इसको और क्या हो गया, इसको क्या लिख सकते हैं, बराबर one by four into four x square minus x minus four. तो इस केस में आपका ये Polynomial हो जाता है जिसका सम ऑफ जीरोज क्या वन बाई फोर और product of zeros minus one है। अब इस केस में इस Polynomial को हम क्या और लिख सकते हैं, इस Polynomial को हम सिर्फ या तो four x square minus x minus four ही सिर्फ लें या ये भी ले सकते हैं। तो दोनों में से कोई भी लेंगे तो कोई भी फर्क नहीं पड़ेगा sum and product of zeros में। क्यों? क्योंकि Polynomial को जब भी हम Polynomial का जब भी हम जीरोज ऑफ Polynomial निकालते हैं तो उसको हम क्या चीज़ से इक्वेट करते हैं, जीरो से इक्वेट करते हैं। तो अगर मान लीजिए कि ये जो है से कि Polynomial अगर ये लेते हैं तो इतना बराबर जीरो हो गया, क्या हो गया four x square minus x minus four बराबर जीरो। अगर Polynomial ए लेंगे तो क्या हो जाएगा one by four into four x square minus x minus four बराबर जीरो, जो कि अल्टीमेटली फिर क्या हो जाएगा x square minus x minus four बराबर जीरो। ये चूंकि फोर इधर चला जाएगा तो दोनों से हमें क्या मिलता है, एक ही रिजल्ट मिलता है। तो हम Polynomial क्या ले सकते हैं, four x square minus x minus four ये ले सकते हैं या ये भी, दोनों में से कोई भी लेंगे तो भी ये सही होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है root three one by three. तो अल्फा प्लस बीटा बराबर कितना हो गया रूट थ्री और अल्फा इंटू बीटा बराबर कितना हो गया वन बाई थ्री। तो इक्वेशन क्या हो गया x square minus alpha plus beta into x plus alpha into beta, ये हो गया Polynomial. अब जैसे इसका इसको वैल्यू रखेंगे तो क्या हो गया बराबर x square minus root two x plus one by three. Three जैसे एल सी एम ले लिए तो क्या हो गया three x square minus three root two x plus one. अब यहाँ पर वन बाई थ्री जैसे कि कॉमन हम ले सकते हैं तो three x square minus three root two x plus one. तो यहाँ पे Polynomial क्या हो गया, ये हो गया आपका Polynomial. तो ये हो गया आपका आंसर। वन बाई थ्री को हम इंक्लूड भी कर सकते हैं Polynomial में, ये पूरा कोई Polynomial ले सकते हैं या सिर्फ इसके ब्रैकेट के अंदर वाले कोई Polynomial ले सकते हैं, दोनों का दोनों आंसर सही होगा। तो ये हो जाएगा आपका Polynomial, Quadratic Polynomial जिसका रूट Sum of Zeroes क्या हो गया रूट थ्री और Product of Zeroes क्या हो गया one by. Question number three है जीरो और रूट फाइव। तो alpha plus beta equal to क्या हो गया जीरो, अल्फा इंटू बीटा क्या हो गया रूट फाइव। तो अगर इसको इक्वेशन में रखेंगे तो क्या एक्स स्क्वायर माइनस एल, तो अगर इसको Polynomial के इस फॉर्म में रखेंगे तो क्या हो जाएगा x square minus alpha plus beta into x plus alpha into beta बराबर क्या होगा x square minus zero into x plus root five बराबर हो गया x square plus root five. ये हो गया आपका रिक्वायर्ड Polynomial. उसी तरह क्वेश्चंस नंबर फोर क्या दिया हुआ है वन कॉमा वन, तो alpha plus beta equal to one, alpha into beta equal to one. तो x square minus alpha plus beta into x plus alpha into beta बराबर क्या हो गया x square minus one into x बराबर x plus alpha into beta one. ये हो गया आपका Polynomial. उसी तरह क्वेश्चंस नंबर फिफ्थ क्या है माइनस वन बाई फोर और वन बाई फोर, तो alpha plus beta equal to क्या है minus one by four, alpha into beta equal to one by four. तो इसको रख देते हैं x square minus alpha plus beta जैसे ये है तो क्या हो गया minus of minus one by four into x plus one by four. इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो क्या हो गया x square plus x by four plus one by four. Four जैसे एल सी एम ले लेंगे तो क्या हो गया four four x square plus x plus one, one by four एक कांस्टेंट हो गया four x square plus x plus one. तो इस केस में आप इसको भी इसको ले सकते हैं या कांस्टेंट को भी इंक्लूड कर सकते हैं, तो दोनों सही होगा। तो Polynomial आपका क्या हो गया ये four x square plus x plus one required polynomial.
क्वेश्चन नंबर सिक्स देखते हैं क्या है। सिक्स है फोर कॉमा वन, तो alpha plus beta equal to four, alpha into beta equal to one, क्या हो गया x square minus alpha plus beta into x, तो four x plus alpha into beta one, ये हो गया। इसको किस पे हमने रखा, इसको इसी फॉर्मूला पे हमने रख दिया, तो ये हो गया आपका रिक्वायर्ड Quadratic Polynomial. तो इस तरह से हम क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं अगर product of zeros and sum of zeros दिया हुआ हो तो।